महात्मा गांधी ने कहा था, स्वच्छता ही सेवा है। हमारे देश के लिए हमारे जीवन में स्वच्छता की बहुत ज़रूरत है। गंदगी हमारे आसपास के वातावरण और जीवन को प्रभावित करती है। हमें व्यक्तिगत व आसपास की सफाई अवश्य रखनी चाहिए और दूसरों को भी इसके लिए प्रेरित करना चाहिए। अभी आप लोगों ने देखा था कोरोना काल में रोगियों की बढ़ती जनसंख्या एवं अस्पतालों में साफ सफाई को ध्यान देने की आवश्यकता। यह बात और भी स्पष्ट हो गई कि जीवन में स्वच्छता की कितनी ज़रूरत है। जीवन में स्वच्छता से तात्पर्य स्वस्थ होने की अवस्था से भी है। स्वच्छता एक अच्छी आदत है जो हमारे जीवन की गुणवत्ता को भी बढ़ाती है। यह हमारे जीवन का एक महत्वपूर्ण अंग है। हमारे लिए शरीर की भी स्वच्छता बहुत ज़रूरी है। स्वस्थ रहने के लिए और शांति से जीवन जीने का अच्छा गुण है। इसके लिए घर के बड़े बुजुर्गों को और माता-पिता और बच्चों को इस आदत को बढ़ावा देना चाहिए ताकि वे स्वच्छता के महत्व को समझें। आइए स्वच्छता के महत्व को ध्यान में रखते हुए हम करेंगे अपने पाठ का अभ्यास कार्य, जिसका कि शीर्षक ही है स्वच्छता, जो लिया गया है गृह शिल्प से कक्षा आठ की पुस्तक से। देर नहीं करेंगे, हम शुरू करेंगे वस्तुनिष्ठ प्रश्न से। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। बालों की सफाई व्यक्तिगत स्वच्छता है। घर, आस पड़ोस तथा सार्वजनिक स्थलों की स्वच्छता पर्यावरणीय स्वच्छता के अंतर्गत आती है। अति लघु उत्तरीय प्रश्न, पहला प्रश्न है, घर में प्रतिदिन प्रयोग में आने वाले पांच सामानों के नाम लिखिए। बहुत सरल सा उत्तर है, कोई भी लिख सकता है। बर्तन, फर्नीचर जैसे कुर्सी और मेज, किताबें, चूल्हा, साइकिल या स्कूटर, इन सभी का प्रयोग प्रतिदिन ही होता है। दूसरा है, पर्यावरणीय स्वच्छता में कौन-कौन सी स्वच्छता आती है। डियर व्यूअर्स, पर्यावरणीय स्वच्छता में हमारे घर, आसपास व सार्वजनिक स्थानों तथा अपने चारों ओर के वातावरण की सफाई आती है। बढ़ेंगे लघु उत्तरीय प्रश्न की ओर। पहला प्रश्न है, आप अपने दांतों एवं नाखूनों की सफाई क्यों करते हैं? भाई सभी को पता है, भोजन करने के बाद भोजन के अंश मुंह में रह जाते हैं। यदि हम भोजन करने के बाद तथा सुबह दांतों की सफाई नहीं करेंगे तो भोजन के अंश सड़ने से रोगाणु उत्पन्न होकर शरीर को रोगग्रस्त बना देंगे। अब इसी प्रकार नाखूनों की सफाई करने से उनमें भरी गंदगी निकल जाती है और वह भोजन के साथ पेट में नहीं पहुंचती है। अतः हमें अपने दांतों तथा नाखूनों की सफाई अच्छे ढंग से करनी चाहिए। डियर व्यूअर्स, हमारा दूसरा प्रश्न है, व्यक्तिगत स्वच्छता के अंतर्गत कौन सी स्वच्छता आती है?
बहुत ही सिंपल सा उत्तर है। व्यक्तिगत स्वच्छता के अंतर्गत हमारे शरीर तथा उसके अंगों जैसे त्वचा, मुंह, दांत, आंख, कान व नाक आदि की सफाई आती है। आइए दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में पहले प्रश्न का उत्तर देते हैं। त्वचा की सफाई क्यों, कब और कैसे करनी चाहिए? तो डियर व्यूवर्स, सबसे पहले तो हम ये करेंगे कि त्वचा की सफाई क्यों करनी चाहिए। हमारे शरीर की त्वचा में अनेक छोटे-छोटे छिद्र होते हैं जिनसे पसीना निकलता है। पसीने के साथ धूल में अनगिनत कीटाणु होते हैं। यदि त्वचा को स्वच्छ ना किया जाए तो धूल में पाए जाने वाले कीटाणु शरीर में प्रविष्ट होकर यानी प्रवेश पाकर शरीर को रोगी बना देंगे। घर में विभिन्न प्रकार के कार्य करने व मल आदि साफ करने से हमारे हाथ में धूल व अन्य कीटाणु संपर्क में आ जाते हैं। यही रीज़न है कि हमें त्वचा की सफाई करना अति आवश्यक है। अब कब करनी चाहिए? तो डियर व्यूवर्स, प्रातःकाल स्नान द्वारा हम हाथ पैर को साफ कर सकते हैं। अब कैसे करनी चाहिए? स्नान करते समय शरीर को सभी अंगों को मल मल कर साफ करना चाहिए। शौच क्रिया के बाद हाथ को साबुन या राख से धोकर खाने के पूर्व हाथ पैर को अच्छी तरह से साफ करके हम अपनी त्वचा की सफाई कर सकते हैं। हमारा दूसरा प्रश्न है, पर्यावरणीय स्वच्छता में आप क्या सहयोग कर सकते हैं, वर्णन कीजिए। डियर व्यूवर्स, पर्यावरणीय स्वच्छता में हम अपना सहयोग भली प्रकार दे सकते हैं। खाने की सड़ी गली चीज़ें इधर-उधर ना फेंक कर कूड़ेदान में फेंकना चाहिए या अपने बगीचे में एक गड्ढा खोदकर उसमें डालना चाहिए, जिससे एक अच्छी खाद तैयार हो सकती है। जल स्रोत के समीप नहाना, कपड़े धोना, पशुओं को नहलाना एवं शौच नहीं करना चाहिए। बाजार से सामान लाने के लिए घर से कपड़े का थैला ले जाना चाहिए। प्लास्टिक पैक सामानों का कम से कम प्रयोग करना चाहिए। स्कूटर, कार एवं अन्य वाहनों से निकलने वाले धुएं को जांच कराकर नियंत्रित करना चाहिए। पटाखे सार्वजनिक स्थानों पर नहीं छुड़ाना चाहिए। उद्योगों के अपशिष्ट पदार्थों को नदियों व तालाबों में नहीं बहाना चाहिए। कारखानों को शहर से दूर लगाना चाहिए तथा इनकी चिमनियों को फिल्टर युक्त तथा ऊंचा रखना चाहिए। इस प्रकार पर्यावरणीय स्वच्छता में हम अपना सहयोग दे सकते हैं। डियर व्यूवर्स, यहीं पर समाप्त होता है हमारा ये छोटा सा अभ्यास कार्य। हम मिलेंगे अगले वीडियो में एक नए अभ्यास कार्य के साथ। खूब पढ़ें, खूब बढ़ें। Thank you.